दोस्तों नमस्कार, आप देख रहे हैं Poll Talk का यूट्यूब चैनल। मैं हूं संतोष कुमार पांडे। आज हम बात करने जा रहे हैं एक बड़ी राजनीतिक घटनाक्रम की जो Uttar Pradesh की है, जो raebarilly से है, जिसका संबंध केवल बस केवल कांग्रेस से है, लेकिन जो अब नया समीकरण बन रहा है उसमें भाजपा पूरी तरह से शामिल दिखाई दे रही है। raebarilly 50 साल में 5 बार उसका भूगोल बदला लोकसभा सीट का, लेकिन एक चीज नहीं बदल पाई, वो थी कांग्रेस। raebarilly में कांग्रेस का कहीं ना कहीं से कब्जा बना रहता था। मोदी लहर में भी कई बार वहां पर जो चुनाव हुए, योगी लहर में भी वहां पर कांग्रेस टिकी रही। और इस बीच एक बड़ी जो खबर है aditi singh को लेकर के, aditi singh जो raebarilly सदर से विधायक हैं और अखिलेश सिंह की बेटी हैं। अखिलेश सिंह एक दिग्गज और अजेय नेता हैं raebarilly से, जो 5 बार लगातार विधायक रहे और छठी बार अपनी बेटी को विधानसभा भेजने में कहीं फेल नहीं हुए। aditi singh लेकिन बगावत कर चुकी हैं इस समय कांग्रेस से। इस घटनाक्रम को लोग नए-नए तरीके से देख रहे हैं, जिसको जैसा समझ में आ रहा है वो बता रहा है। क्योंकि 2017 का विधानसभा चुनाव मैं खुद कवर कर रहा था Uttar Pradesh में विधानसभा का, और उस दौरान मेनका गांधी, rahul gandhi, priyanka gandhi, sonia gandhi, जितने भी बड़े परिवार के सदस्य हैं जो भाजपा कांग्रेस में रहे, सभी वहां पर दिखाई दे रहे थे। बताया जा रहा था कि 2017 से 2019 की पृष्ठभूमि तैयार होगी, और पृष्ठभूमि ऐसी तैयार हुई कि मेनका गांधी को पीलीभीत से सुल्तानपुर आना पड़ा और sonia gandhi किसी तरह से अपनी सीट बचा पाई। rahul gandhi अमेठी से चुनाव हार गए, लेकिन priyanka gandhi मैदान में नहीं दिखी। आइए इन्हीं सारी बातों को लेकर के हम बताना चाहते हैं कि aditi singh के द्वारा सुल्तानपुर, अमेठी और raebarilly को कैसे साधना चाहती है भारतीय जनता पार्टी, जो वर्तमान समीकरण बना है। नाम से बड़ी raebarilly विधानसभा पिछले 50 साल में सबसे अधिक बार बदलाव का शिकार हुई है। विकास के नाम पर भले ही यहाँ केवल वादे मिले हों, लेकिन बदलाव होता रहा है। वर्ष उन्नीस सौ सत्तावन में जिला दो संसदीय क्षेत्रों raebarilly उत्तरी और raebarilly आंशिक के नाम से जाना जाता था। दो सांसद जनपद का प्रतिनिधित्व करते थे। वर्ष उन्नीस सौ बासठ में किए गए परिसीमन पर एक लोकसभा सीट बची, जिसे raebarilly का नाम दिया गया। raebarilly सुल्तानपुर जिले को तोड़कर अमेठी लोकसभा सीट को नया रूप दिया गया। वर्ष उन्नीस सौ सड़सठ में सलोन क्षेत्र को तोड़ करके प्रतापगढ़ व कुछ भाग अमेठी में जोड़ दिया गया और raebarilly की राजनीति में बदलाव लगातार आता रहा, लेकिन कांग्रेस रही जिसकी जड़ें वहां पर और गहरी होती चली गई। इसके बाद विधानसभा सीटों के क्षेत्रों में भी बदलाव किया गया। वर्ष 2012 में होने वाले विधानसभा चुनाव के लिए जिले की सभी विधानसभा क्षेत्रों को बदल दिया गया। सदर और ऊंचाहार विधानसभा सीटों के क्षेत्रों को सिर्फ कटौती मिली तो बछरावां हरचंदपुर और तिलोई को तोड़ा व जोड़ा गया। सिर्फ सलोन विधानसभा सीट ऐसी थी बची जिसको परिसीमन में सबसे अलग रखा गया। अब तक जिले में बार बार हुए क्षेत्रों के बदलाव खामियाजा हुआ, मतदाता परेशान रहा, लेकिन कांग्रेस की जड़ें गहरी होती गई। चाहे वो किसी भी दौर की बात रही हो, लेकिन कांग्रेस का नाम raebarilly से जुड़ जाता है और sonia gandhi वहां से मजबूती से नेता बनकर के निकलती हैं। sonia gandhi लगातार raebarilly से चुनाव जीतती रहती हैं, चाहे लहर किसकी हो, इससे मतलब नहीं रह जाता है। Aditi singh का नाम अब चर्चा में है क्योंकि वो विधायक हैं और उनके पिता की एक मजबूत राजनीतिक पृष्ठभूमि रही है। आप देख सकते हैं पिछले दिनों दिनेश शर्मा भी इनके यहाँ गए थे। आइए जरा आपको बताते हैं अब यहाँ से जो समीकरण नया बन रहा है उसका क्या असर पड़ेगा वहाँ की राजनीति में। raebarilly से सुल्तानपुर अमेठी दोनों को साधने की तैयारी है, क्योंकि इस समय सुल्तानपुर जो लोकसभा सीट है वहां पर कभी कांग्रेस का कब्जा हुआ करता था। संजय सिंह ने 2019 में कांग्रेस के टिकट पर वहां पर भाजपा को टक्कर देने का प्रयास किया, लेकिन संजय सिंह अब भाजपा में जा चुके हैं और मेनका गांधी वहां से सांसद हैं। मेनका गांधी उम्रदराज हो चुकी हैं, इसलिए भारतीय जनता पार्टी चाहती है कि सुल्तानपुर, raebarilly और अमेठी के इलाकों में एक उन्हें युवा महिला नेतृत्व मिले और जिसके रूप में वो Aditi singh को लाना चाहते हैं। भारतीय जनता पार्टी Aditi singh के द्वारा कई बड़े निशाने खेलना चाहती है। इसमें सबसे पहले sonia gandhi हैं, दूसरा नाम मेनका गांधी हैं और तीसरा नाम प्रियंका गांधी वाड्रा है। अगर प्रियंका गांधी वाड्रा राजनीति में तेजी से आगे आती हैं और Uttar Pradesh के 2022 के चुनाव में अगर वो कमान संभालती हैं तो उनको टक्कर देने के लिए उनके ही गढ़ से Aditi singh को भाजपा सामने लाना चाहती है। Aditi singh दरअसल जब कांग्रेस में गई तो उनका priyanka gandhi से ठीक ठाक लगाव था। rahul gandhi के साथ कई सारी फोटो आई, sonia gandhi के साथ बैठी हुई मिली। तो अब मुझे लगता है जो कहानी बन रही है कि अब इन्हें केंद्र की राजनीति में भारतीय जनता पार्टी लाना चाहती है, कोई पद देना चाहती है, क्योंकि इन इलाकों में भाजपा के पास कोई भाजपा की महिला नेतृत्व ऐसा नहीं है जिसकी चर्चा राष्ट्रीय स्तर पर होती हो। स्मृति ईरानी अमेठी से सांसद भले हैं, लेकिन उनकी जड़ें अमेठी में नहीं जड़ पाई हैं, क्योंकि अभी भी जो बात होती है वो Aditi singh, अखिलेश सिंह को लेके ही चर्चा होती है। raebarilly, सुल्तानपुर, अमेठी में उन बड़े कांग्रेसी नेताओं को साधने के लिए भारतीय जनता पार्टी Aditi singh को लाना चाहती है और Aditi singh की मां को एमएलसी का चुनाव भी लड़ने की बात हो रही है। और यह भी बात हो रही Aditi singh की जो छोटी बहन है वो मैदान में उतर सकती हैं, क्योंकि इनके घर में पारिवारिक चुनाव होते रहे हैं शुरू से।
विधायक Aditi Singh के द्वारा sonia gandhi, मेनका गांधी, priyanka gandhi पर जो भारतीय जनता पार्टी की जो बिसात बिछी हुई है उसमें वो हो रहा है। और अगर Aditi Singh भाजपा में आती हैं तो इन्हें मंत्री के बराबर का कोई दर्जा दिया जाएगा, क्योंकि इसके बाद ये तय हो जाएगा कि उस इलाके में Aditi Singh ही हैं जो भारतीय जनता पार्टी को लीड कर सकती हैं। और लेकिन इसकी कहानी तो कुछ और भी हो रही है कि raebarilly वाले जो भाजपा के दिग्गज नेता हैं वो भी नाराज़ हैं, क्योंकि वो चाहते हैं उन्हें टिकट मिले, लेकिन कांग्रेसियों के द्वारा ही raebarilly, सुल्तानपुर और अमेठी में भारतीय जनता पार्टी आगे बढ़ना चाहती है। हालांकि raebarilly में अभी भी कांग्रेस की जड़ें बहुत ही मजबूत हैं, क्योंकि वहाँ पर अभी भी sonia gandhi वहाँ से अकेले सांसद हैं। तो ये जो कहानी है, जो समीकरण है, ये सारी बातें हो रही हैं 2022 के लिए। हालांकि हमने 2017 में जो विधानसभा चुनाव में देखा था, उसका समीकरण 2022 में बहुत बदला बदला सा है। raebarilly जिले से सपा, कांग्रेस, भाजपा पूरी लड़ाई में है और वो चाहेगी कि उसकी सीटें बढ़ें, लेकिन raebarilly में जो Aditi Singh हैं, इनके द्वारा भारतीय जनता पार्टी कई सारे नए समीकरण खोलना चाहती है, कई सारे नए समीकरण बनाना चाहती है। ये राजनीति है, यहाँ पर चीज़ें बदल जाती हैं, लेकिन Aditi Singh की जो राजनीतिक पाठशाला रही है, जो उनके पिता रहे हैं, वो बहुत ही दिग्गज नेता माने जाते हैं। वो भले नहीं हैं, लेकिन Aditi Singh अब अपने लिए सेफ जोन देख करके ही चीज़ों को करेंगी। इन्हें लग गया है कि Uttar Pradesh की राजनीति में केंद्र से चीज़ें नहीं होती हैं, इन्हें जड़ें जमानी होंगी और इनको राजनीति करनी है। लेकिन अब देखने वाली बात है कि क्या Aditi Singh भारतीय जनता पार्टी को ज्वाइन करती हैं या किसी अन्य दल में जाती हैं, या वो अपने पिता की तरह अकेली राह चलना पसंद करेंगी। ये सारी चीज़ें अभी भविष्य के गर्भ में है, लेकिन चर्चा यही है अदिति के द्वारा मेनका, सोनिया, प्रियंका और कई कांग्रेसी दिग्गज नेताओं पर भाजपा अपना निशाना साधना चाहती है। धन्यवाद, नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।